Hello frinds, आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, crypto bill के रिगार्डिंग जो भी अपडेट्स है उस पर हम लोग डिटेल्स में बात करेंगे इस वीडियो में। पर उससे पहले friends, greed and fear index हम लोग देख लेते हैं, because market में सेंटिमेंट्स का बहुत ही बड़ा रोल होता है, इसलिए ये जानना जरूरी होता है कि मार्केट में किस तरह का सिचुएशन बना हुआ है। तो फ्रेंड्स देख सकते हो फियर फैक्टर हावी हुआ पड़ा है, कल से ज़्यादा है फियर फैक्टर। फ्रेंड्स बात करें ये फियर का आ, मीटर का, तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो मेरे अगर वीडियो पे आप रेगुलर हो तो यहाँ से फ्रेंड्स लगभग शुरू हुआ था, ये डाउन ही होता जा रहा है क्योंकि मार्केट का कंडीशन ही ऐसा बना हुआ है। तो चलो फ्रेंड्स अब हम लोग बात करेंगे कि crypto bill के ऊपर क्या क्या अपडेट है, क्या क्या की पॉइंट्स नहीं है जो कि हम लोग को नहीं पता है, उसे जान लेना ज़रूरी है। तो हम लोग उसे देख लेते हैं फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स हम लोग शुरू करते हैं अब अपडेट देखना। तो फ्रेंड्स यहाँ पे देख सकते हो आप, India looks to add crypto to tax law. Friends यहाँ पे देख सकते हो, ये तो हम लोगों को पहले से भी पता था कि क्रिप्टो पे टैक्स वगैरह लगेगा, बट किस तरह से लगेगा, क्या लगेगा, जो भी यहाँ पे अपडेट्स यहाँ पे डाटा में होगा वो हम लोग देखते हैं फ्रेंड्स। तो यहाँ पे फ्रेंड्स देख सकते हो, इंडियंस हु ट्रेड और invest in crypto currencies on Indian platforms could come under the taxman's lens. मतलब कि जो भी फ्रेंड्स इंडिया में है जो कि ट्रेड करते हैं क्रिप्टो करेंसीज में, वो जो है टैक्स लगने वाला है उसके अंडर में आएंगे। As might those who hold such coin outside the country, और जो कि बाहर आउटसाइड में होल्ड किए हुए हैं उसमें भी फ्रेंड्स। तो चलो अब यहाँ पे कुछ पॉइंट्स हैं, अब इसको देखते हैं बारी बारी से, इसमें क्या कुछ निकल के आता है। तो फ्रेंड्स आप पढ़ते हैं यहाँ पे कि the government is looking to amend current income tax disclosure norms in the upcoming budget to include terms such as crypto currency. तो वही बात है फ्रेंड्स कि इनकम टैक्स के एक और, मतलब अंडर में क्रिप्टो करेंसीज को लिया जाएगा, कुछ रूल वगैरह कुछ टैक्सेज लगा दिए जाएंगे जो कि सभी को, सभी इन्वेस्टर, सभी ट्रेडर को देना होगा। The government wants to capture crypto currency income and investments within and outside India, said people aware of the development. तो फ्रेंड्स देख सकते हो इनसाइड इंडिया में जो हम लोग ट्रेड कर रहे हैं क्रिप्टो करेंसी में जो भी इनकम एंड इन्वेस्टमेंट हो रहा है और आउटसाइड इंडिया में भी जो हो रहा है उस पर गवर्नमेंट क्या करता है, बोल रहा है said people aware of the development. Development से जो हम लोग अवेयर, जागरूकता करने के तौर पे, वैसे जागरूकता क्या करना फ्रेंड्स, हर चीज़ में तो टैक्स गवर्नमेंट लेती ही है हम लोगों से। एक ये बचा हुआ था तो यहाँ भी हम लोग देंगे, अप्लीकेशन पहले से भी ले रहा है अब ये भी लेंगे, चलो कोई बात नहीं फ्रेंड्स, दो चार परसेंट दस परसेंट और भी दिया जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बिकॉज सबको देना होगा, कोई हम बस मुझे या आपको ही नहीं देना होगा। तो चलो फ्रेंड्स अब यहाँ पे जो सेक्शन वगैरह का बात कही गई थी वो क्या है, तो यहाँ पे देख सकते हो फ्रेंड्स, यहाँ पे लिखा हुआ है the government is considering amending section twenty six A of the income tax act and the annual information regulation often called a tax passbook. तो फ्रेंड्स देख सकते हो जो भी डाटा था आपको थंबनेल में दिखा होगा सेक्शन वगैरह वाला, तो फ्रेंड्स ये यहीं पे निकल के आई हुई थी कि ऐसा ऐसा होने वाला है। There is a recommendation to add the words crypto currency, crypto assets और digital currency in some parts of the income tax act. तो फ्रेंड्स ये बात समझ में आ रही होगी आपको कि जो भी डिजिटल करेंसी है वो सब कुछ को हम लोग क्या इनकम टैक्स के एक्ट में लेने वाले हैं, मतलब गवर्नमेंट का ऐसा कहना है। One of the person said this would mean that those filing tax returns will have no specifically disclosure their income from crypto currency investment investment trading. तो फ्रेंड्स बात यहाँ पे साफ साफ ये आ रही है कि गवर्नमेंट का पहले भी ये कहना था बैन को लेकर, तो मेन रीज़न उनका ये था, वो बार बार की पॉइंट दो तीन ही दिखा रहे थे कि टेररिज्म और जो ये मनी लॉन्ड्रिंग हो रही है, जो स्कैम हो रहा है। तो फ्रेंड्स ये सब करने से अब क्या होगा कि गवर्नमेंट अभी तक क्या था, जैसे कि फर्स्ट टाइम जब बिल को पार्लियामेंट में पेश किया गया था तो वहाँ पे दो चार क्वेश्चन जो पूछा गया था निर्मला सीतारमन जी से, तो उसका मैक्सिमम जो आंसर निकल गया था वो नो निकल गया था। पूछा गया था कि जो भी ट्रांजेक्शन होता है crypto करेंसी में, क्या उसके बारे में गवर्नमेंट अवेयर थी। अगर आपने वीडियो देखा होगा, ये आपको पॉइंट पता होगा, तो मैं ये जो बोल रहा हूँ आपको याद होगा। तो उसका आंसर निर्मला सीतारमन जी ने दिया था कि नो। तो अब वही बात है कि गवर्नमेंट जो भी हम लोग crypto करेंसी में ट्रांजेक्शन होता है, जो भी इन्वेस्टमेंट होता है, इसमें गवर्नमेंट का कोई भी इन्वॉल्वमेंस अभी तक नहीं था। लेकिन अब गवर्नमेंट बैन क्यों कर रही थी? इसीलिए बैन कर रही थी क्योंकि उसका कोई इन्वॉल्वेंस नहीं है। तो अब बैन नहीं करके रेगुलेट करने का मतलब क्या हुआ कि गवर्नमेंट अब यहाँ से एंट्री लेगी, सेबी क्या करेगा, जो भी शेयर मार्केट में ट्रेड लोग करते हैं, सेबी के पास हर एक का डाटा होता है, सेबी एक एक चीज़ देखता है, सब कुछ अपने सुपरविजन में कराता है। तो उसी तरह से सेबी तो एंट्री ले ही लिया, आरबीआई एंट्री भी ले लिया, अब इनकम टैक्स बचा हुआ था, अब इनकम टैक्स भी एंट्री लेगा यहाँ से, और इनकम टैक्स टैक्स जनरेट करेगा, सेबी सुपरविजन काम करेगा, आरबीआई रेगुलेट करेगा। तो इसी तरह से फ्रेंड्स गवर्नमेंट के अब अंडर में मतलब सब कुछ होगा, गवर्नमेंट सब कुछ देखेगा, ट्रांजैक्शन कितना हो रहा है वो पता होगा, इन्वेस्टमेंट कितना हो रहा है वो पता होगा, एक एक्यूरेट डाटा गवर्नमेंट के पास फ्रेंड्स निकल के आएगा। तो चलो फ्रेंड्स कम से कम ये सेफ तो हो जाएगा, कम से कम अब आगे से ये डर तो नहीं होगा कि अचानक से कि क्रिप्टो बैन होने वाला है, पैनिक का माहौल तो नहीं होगा। और जो लोग अभी तक नहीं एंट्री ले पाए हैं, जो कि सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट में बिलीव रखते हैं, गवर्नमेंट चीज़ चीज़ों में बिलीव रखते हैं, वो भी आराम से लीगल लीगल वे में अब एंट्री लेने का सोचेंगे। तो अब जो क्रिप्टो फैमिली इंडियन है, हम लोग लगभग दो करोड़, जो कि डाटा में दस करोड़ दिखाया गया था, तो वो इंक्रीज हो सकती है। तो चलो फ्रेंड्स अब और क्या क्या है कुछ की पॉइंट्स उसे हम लोग देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स यहाँ पे है talks and more talks. The central government, the country's banking regulator and members of India's crypto community have discussed several proposals during separate interacts to explore. अब सीधे फ्रेंड्स हम लोग नीचे की पॉइंट पाते हैं, वो पढ़ने की जरूरत नहीं है। तो फ्रेंड्स यहाँ पे आप अब देखते चलो, मैं हाईलाइट करते चलता हूँ। Curbs to curb peer transaction, friends वही है, जो भी ट्रांजेक्शन होगा उस पर नज़र। Tax on air drop crypto coins, friends आपको पता होगा एयर ड्रॉप वगैरह होते रहता है बहुत सारा इवेंट, तो उसके लिए बोला जा रहा है कि वहाँ भी टैक्स होगा, लिया जाएगा। कैपिटल क्राइटेरिया फॉर एक्सचेंजेज, जो एक्सचेंजेज हैं वहाँ पे जो हम, जो भी हम लोग अमाउंट डिपॉजिट करते हैं या जो भी अमाउंट हम लोग ट्रेड करते हैं वो कैपिटल हुआ फ्रेंड्स, तो उसके लिए भी कुछ क्राइटेरिया बनाया जाएगा। अब वो क्या होगा फ्रेंड्स ये नहीं पता, ये सब कुछ भी जो भी निकल के आ रही है सोर्सेज से निकल कर आती हैं फ्रेंड्स, और ये सब की पॉइंट्स है कि अभी जो न्यू बिल का बात कहा गया था, न्यू बिल में क्या क्या ऐड हो सकता है, क्या क्या तरह से उसको फ्रेम, मतलब किस तरह से उसको फ्रेम किया जा सकता है, ये सब बातें हैं। तो ये सब अपडेट्स जानना जरूरी है फ्रेंड्स, क्योंकि बिकॉज हम लोग इंडिया से बिलोंग कर रहे हैं और क्या बिल में आ सकता है या क्या आने वाला है, इसके लिए हम लोग पहले से अगर अवेयर रहें या जानकार बन जाएं तो बेनिफिट होगा फ्रेंड्स। क्योंकि हम लोग crypto में ट्रेडिंग करते हैं तो हम लोग के लिए एक एक जानकारी crypto market से जो होती है वो ज़रूरी है। और मेरा फ्रेंड्स और मेरे चैनल का यही काम होता है कि मार्केट में कोई पॉजिटिव नहीं जाए, निगेटिव नहीं जाए, छोटी न्यूज आए या बड़ी न्यूज आए, मैं आप तक पहुँचाऊँ। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हो a filtration mechanism for crypto. तो फ्रेंड्स यही सब बातें कही गई थी जो मुझे लगा कि आप लोगों को बताना जरूरी है। अभी नीचे और भी है, RBI backed CBDC likely to feature in crypto bill. तो फ्रेंड्स देख सकते हो ये सीबीडीसी का भी मैंने जिक्र किया था, तो यहाँ पे थोड़ा सा पढ़ लेते हैं। The law aims to also ensure that the RBI does not lose control of India's monetary economics while minimizing speculative betting around cryptos, the source said. तो फ्रेंड्स यहाँ पे ये जो बात थी, the proposal for a central bank digital currency backed by the country's banking regulator may be included in the upcoming bills. जो सीबीडीसी की बात कही गई थी friends, central bank digital currency, CBDC मतलब friends central bank digital currency, तो उसके लिए भी फिलहाल आरबीआई बैक हुआ है थोड़ा सा, लेकिन अपकमिंग जो नया बिल होने वाला है उसमें इसको इंक्लूड किया जा सकता है। तो ये क्या होगा फ्रेंड्स, तो ये एक क्वाइन होगा सेंट्रल के द्वारा जो कि आगे आने वाले टाइम में अ, बाकी क्वाइन पे नज़र रख पाएगा और ट्रेड होगा, ठीक है फ्रेंड्स। और बाकी और उसको किस तरह से ये लोग डिजाइन करता है, अभी जब डाटा ही नहीं है पूरा तो फिर अभी बताना मुश्किल है, बट आने वाले टाइम में क्लियर हो जाएगा। तो फ्रेंड्स यहाँ पे अब और कुछ नहीं लगता मुझे बताने की जरूरत है फ्रेंड्स, बाकी सब वही सब है और कुछ नहीं। अब यहाँ पे एक फ्रेंड्स और ये यहाँ पे एक देख लेते हैं friends, some of the exchanges including CoinDCX, CoinSwitch, Kuber have restarted advertising and marketing campaigns. तो फ्रेंड्स ये वाला न्यूज़ मैंने पढ़ा हुआ था, यहाँ पे आपको मैं हाईलाइट कर देता हूँ। तो फ्रेंड्स यहाँ पे बात ये कही गई है कि जैसे कि जो एडवर्टाइजमेंट होता था कॉइन डी सी एक्स का, आपने देखा होगा टीवी पे मोबाइल पे बहुत ज़्यादा एडवर्टाइजमेंट होता था, तो इसको भी अब जो एडवर्टाइजमेंट जो करने वाला होता है, यहाँ पे पढ़ सकते हैं फ्रेंड्स, एक मिनट में हाईलाइट करता हूँ। यहाँ पे फ्रेंड्स पढ़िए, advertising standards council of India. तो फ्रेंड्स इनका ये कहना है कि जो भी अब नया कुछ कुछ होने वाला है, जैसे कि, अ, they that were criticized for being puffery and misleading by many. तो इनका कहना है कि जो भी कुछ अब नया निकल के आएगा उस हिसाब से फिर को फिर फ्रेम करके, ऐसा नहीं कि एड बैन हुआ, एड बैन नहीं हुआ, एड हो रही है, बट और जोर शोर से जो हो रहा था उसे थोड़ा कम कर दिया गया है। आने वाले टाइम में फिर से अच्छे से होगा, जैसे ही बिल वगैरह और कुछ सब कुछ क्लियर आउट हो जाता है। तो फ्रेंड्स आई होप अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना फ्रेंड्स, मैं अच्छे से समझाने का कोशिश कर रहा हूँ, समझ में आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, सपोर्ट कर दो फ्रेंड्स। मैं बाकी इस चैनल की तरह दो तीन मिनट का इंट्रो नहीं रखता हूँ और ना ही हवा में बात करता हूँ, मेरे पास जो डाटा एक्यूरेट होता है मैं उसके अकॉर्डिंग बात करता हूँ। तो चलो फ्रेंड्स, फर्दर इन्फॉर्मेशन जो भी मुझे मिलेगी उसके लिए मैं फिर से वीडियो बना दूंगा। फिलहाल के लिए अभी के लिए इतना ही रखते हैं फ्रेंड्स, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में।